नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपका, मैं आपका दोस्त दिनेश निम्बावत। हम बात करेंगे अब ये अगली विधि प्रोजेक्ट विधि। प्रोजेक्ट मेथड क्या है इसको जानते हैं। बड़ी पॉपुलर विधि है प्रोजेक्ट मेथड, पूछी जाती है अक्सर। डब्ल्यू एच किलपैट्रिक द्वारा ये विधि दी गई, ठीक है। किसके द्वारा दी गई? डब्ल्यू एच किलपैट्रिक द्वारा। ये जॉन डीवी के शिष्य हुए, ठीक है, डब्ल्यू एच किलपैट्रिक। अब बात करते हैं ये प्रोजेक्ट विधि है क्या, इसको देखते हैं। हालांकि नाम से समझ में आ गया होगा, किसी एक प्रोजेक्ट को दे दिया जाता है, ठीक है। अब बात करते हैं प्रोजेक्ट शब्द जो है रिचर्ड ने दिया। प्रोजेक्ट शब्द किसने दिया? रिचर्ड ने। और प्रोजेक्ट शब्द जो है यांत्रिक विधि विज्ञान की देन है। अब 1908 में अमेरिका के मेसा, मेसा बुस्टास, देखिए मेसा बुसेटास के बोर्ड ऑफ एजुकेशन ने जो है मुर्गी पालन और मत्स्य पालन तथा बागवानी जैसे कार्यों के लिए सामूहिक रूप से प्रोजेक्ट शब्द को काम में लिया था। इन्होंने जो है मत्स्य पालन, मुर्गी पालन या फिर बागवानी प्लांट वगैरह करना हो तो इन्होंने क्या किया कि सामूहिक एक पूरे के पूरे ऐसा अलग अलग नाम नहीं लेके एक नाम दिया कि प्रोजेक्ट शब्द इन्होंने काम लिया। अब प्रोजेक्ट शब्द का सबसे पहले उपयोग व्यावसायिक क्षेत्र में हुआ और 1918 में बात करें डब्ल्यू एच किलपैट्रिक ने अपने शोध पत्र, डब्ल्यू एच किलपैट्रिक द्वारा अपना शोध पत्र था इनका 1918 में the project method, the project method था, ये इन्होंने प्रकाशित किया, ठीक है। अब परियोजना विधि को जे स्टीवेंसन ने पूरा किया, ये भी आप याद रखिएगा। तथा इस शोध पत्र के माध्यम से, जो कि शोध पत्र डब्ल्यू एच किलपैट्रिक का था, इस शोध पत्र के माध्यम से प्रोजेक्ट विधि नामक नवीन शिक्षण विधि का क्या क्या इन्होंने निर्माण किया। अब प्रोजेक्ट विधि की जो अवधारणा, ये कंसेप्ट कहाँ से आया, इसकी बात करते हैं। प्रोजेक्ट विधि की अवधारणा, प्रसिद्ध दर्शनशास्त्री हुए जॉन डीवी, आपको पता ही होगा, शिक्षा में बड़ा नाम है इनका। प्रसिद्ध दर्शनशास्त्री जॉन डीवी के प्रयोजनवाद को आधार मानकर प्रस्तुत की गई। प्रयोजनवाद किनका था? जॉन डीवी का, उसी को बेस बनाया और ये प्रोजेक्ट विधि की अवधारणा वहाँ से आई। अब जॉन डीवी का मानना था कि बालक अपने वास्तविक जीवन की समस्याओं के समाधान से सीखता है, यानी कि अब वास्तविक जीवन में जो समस्या उसके सामने आएगी उसी से वो सीखेगा। अतः शिक्षा के क्षेत्र में ऐसी समस्याओं को प्रस्तुत किया जाने लगा। उन्हें लगा कि वास्तविक समस्या जब आती है, जब उससे निपटा जाता है, उस समस्या का समाधान किया जाता है, तब हम उनसे सीखते हैं। तो उन्होंने कहा कि ऐसी परिस्थितियाँ जो है शिक्षा के क्षेत्र में भी दी जाए, ठीक है। अब प्रोजेक्ट विधि के प्रारंभिक चरण में बालक को किसी नमूने या फिर मॉडल की हूबहू नकल करनी होती है। एक मॉडल दे दिया जाता है प्रारंभिक तौर पर कि उसको उसकी नकल हूबहू करनी है, जिसे व्यवहारिक नहीं माना गया क्योंकि इसमें केवल क्रिया पक्ष ही विकसित होता था। क्रिया पक्ष ही था कि हूबहू नकल कर ली, बस हो गया काम।
क्योंकि इसमें केवल क्रिया पक्ष ही विकसित होता था, अतः डब्ल्यू एच किलपैट्रिक ने क्या किया, इसे शिक्षण पद्धति का व्यवहारिक रूप दिया और इस प्रकार इन्होंने परिभाषित किया। किस प्रकार से किया ये याद रखिएगा। एक सौ उद्देश्यपूर्ण, बिना उद्देश्य के नहीं, एक सौ उद्देश्यपूर्ण सहृदयपूर्ण यानी हृदय के साथ तथा पूर्ण स्वयं संलग्नता के साथ, पूरा डेडिकेशन के साथ किया गया कार्य क्या कहलाता है, परियोजना कहलाता है। तो परियोजना की इन्होंने एक विधि किस तरीके से यानी कि कह सके इसकी परिभाषा किस तरीके से बताई कि एक ऐसा सौउद्देश्यपूर्ण सहृदयपूर्ण तथा पूर्ण स्वयं संलग्नता के साथ किया गया कार्य क्या कहलाता है, परियोजना कहलाता है। अब स्टीवेंसन के अनुसार बात करें, स्टीवेंसन इसके संदर्भ में क्या कहते हैं, ऐसा समस्यामूलक कार्य, कैसा, ऐसा समस्यामूलक कार्य जिसे स्वाभाविक परिस्थितियों में उद्देश्य प्राप्ति के संबंध में पूर्णता की ओर ले जाया जाता है, यानी कि समस्यामूलक कार्य होता है। अब स्वाभाविक परिस्थितियों में जो हम हमें हम अपने उद्देश्य की प्राप्ति के संबंध में जो है उसको पूर्णता की ओर ले जाते हैं, उसको पूर्ण या पूर्ण या पूरा करते हैं। अब प्रोजेक्ट विधि के अवयव देखें या फिर तत्व देखें कि प्रोजेक्ट विधि के अवयव क्या है, इसके तत्व क्या है। अब मनोवैज्ञानिकीकरण यानी कि सबसे पहली बात है मनोवैज्ञानिकरण, यानी कि मनोविज्ञान की दृष्टि से इस विधि का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। फिर क्रियाशीलता, आपको एक्टिव रहना पड़ेगा। प्रयोजनशीलता, बिना उद्देश्य के कुछ नहीं होगा, प्री प्लानिंग करनी पड़ेगी। यथार्थवादिता, कल्पना में बातें नहीं होगी, आपके सामने वस्तु वास्तविक रूप से रखी जाएगी। उपयोगिता, बिना फालतू का आपको प्रोजेक्ट प्रदान नहीं किया जाएगा, बल्कि वही दिया जाएगा जो आपके लिए उपयोगी हो जीवन में, जिसे आप आने वाले इन फ्यूचर की जो है समस्या उनका सॉल्यूशन कर सकें। स्वतंत्रता, आपको किसी का भी प्रेशर इसमें नहीं दिया जाएगा कि आप टीचर के प्रेशर में दबाव में रहकर कार्य करें। आपको एक समस्या के साथ, एक यानी एक प्रोजेक्ट के साथ आपको फ्रीडम छोड़ दिया जाएगा। सबसे पहली बात देखें मनोवैज्ञानिकीकरण क्या है, इसको समझते हैं। प्रोजेक्ट विधि जो है पूर्णतः मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों पर आधारित होनी चाहिए। इसमें प्रोजेक्ट का चयन बालक की योग्यता, उसकी रुचि, अभिवृत्ति, तत्परता, जिज्ञासा आदि के आधार पर होना चाहिए। सबसे पहली बात है कि मनोवैज्ञानिक आधार पर जो है ये प्रोजेक्ट विधि की संपन्न होनी चाहिए, ठीक है। अब प्रोजेक्ट का चयन कैसे करना है, ये बालक की एबिलिटी को देखा जाए, उसका मानसिक स्तर को देखा जाए, उसकी रुचि है या नहीं है, उसकी तत्परता है या नहीं है, जिज्ञासा है या नहीं है, उसके बेस पे उसको प्रोजेक्ट को दिया जाए। अब सेकंड बात करें क्रियाशीलता की, तो करके सीखना उत्तम विधि मानी जाती है, लर्निंग बाय डूइंग, यानी तथा प्रोजेक्ट के अंतर्गत जो है प्रोजेक्ट संबंधी समस्त नियोजन एवं इसकी क्रियाविधि स्वयं बालक को ही करनी पड़ती है। प्रोजेक्ट में प्रोजेक्ट दे दिया, शिक्षक वहां से चले जाते हैं। अब जो भी करना है शिक्षक को करना है, नहीं बालक को करना, ठीक है। अब पूरा का पूरा नियोजन और क्रियाविधि, इसको नियोजन भी उसी को करना है, उसको अप्लाई भी उसी को करना है, बालक को, ठीक है। अतः बालक क्रियाशील बना रहता है, खुद को करना होता है, बालक क्रियाशील रहेगा, करके सीखने के माध्यम से बालक का अधिगम भी क्या होता है, स्थायी होता है। फिर देखिए प्रयोजनशीलता। प्रयोजनशीलता, कोई भी प्रोजेक्ट एक निश्चित उद्देश्य या प्रयोजन के साथ प्रारंभ किया जाना चाहिए जिससे तय उद्देश्यों को पूरा किया जा सके, एक उद्देश्यपूर्ण होना चाहिए। यथार्थवादिता की बात करें तो प्रोजेक्ट के दौरान बालक विद्यालय नियंत्रण से मुक्त होना चाहिए। सबसे पहली बात यह कि यथार्थवादिता, बालक जो है विद्यालय के जो नियंत्रण है, आप डिसिप्लिन में या फिर पूरी बंदिशों में है, ऐसा नहीं होना चाहिए। विद्यालय जो है नियंत्रण से मुक्त होना चाहिए। बालक अपने संसाधनों का उपयोग ठीक उसी प्रकार करें जिस प्रकार वो अपने वास्तविक जीवन की समस्याओं के समाधान में करता है। बालक को फ्रीडम छोड़ा जाए, उसके पास जो संसाधन है वो अच्छी तरीके से पूरे फ्रीडम के साथ उन संसाधनों का उपयोग कर सकें, ताकि इन फ्यूचर में कभी वैसी परिस्थितियाँ आए तो वो उनका क्या है, उन उपयोग संसाधनों का उपयोग कर सकें। उसके बाद है कि उपयोगिता, किसी भी प्रोजेक्ट का चयन जो है उसकी उपयोगिता के आधार पर किया जाए। बालक उसी प्रोजेक्ट में रुचि लेता है जो उसके लिए उपयोगी हो। बिना उपयोगी कोई प्रोजेक्ट नहीं दिया जाए जिसका उस बालक के भविष्य से कोई संबंध ना हो, ऐसा प्रोजेक्ट नहीं दिया जाए। स्वतंत्रता की बात करें तो प्रोजेक्ट पूरा करने के दौरान बालक को पूर्ण रूपेण स्वतंत्र छोड़ जाना चाहिए, आप उसको छोड़ देना चाहिए, क्योंकि प्रोजेक्ट संबंधी समस्त निर्णय बालक को स्वयं करने होते हैं। अतः बालक पर दबाव, तनाव का निर्माण नहीं होने देना चाहिए तथा नकारात्मक वातावरण के निर्माण से क्या बचना चाहिए। बालक को कोई भी स्ट्रेस ना दे, बंदिशें ना दे, पूरा नियंत्रण में ना रखें, बार बार आप उसमें जाके आप अपना जो इंस्ट्रक्शन न डालें, अपना ज्ञान ना डालें, ठीक है, उसको पूर्णतः पूरा फ्रीडम छोड़ा जाए, ठीक है, ऐसा किसी भी तरह प्रकार का तनाव नहीं दें और अपने जो विचार है उसमें थोपने की कोशिश भी ना करें, ठीक है, एक वो नकारात्मक वातावरण नहीं देना चाहिए। अब देखते हैं प्रोजेक्ट विधि के सोपान देखें, इसके चरण देखें, इसके चरणों की बात करते हैं, स्टेप की बात करते हैं। सबसे पहले उद्देश्य निर्धारण या फिर उद्देश्य का निर्माण। कोई भी प्रोजेक्ट हुआ तो प्रोजेक्ट का निर्माण किसी निर्धारित उद्देश्य के आधार पर होना चाहिए। आपने कोई प्रोजेक्ट दिया तो उसका जो निर्माण करेंगे आप एक निर्धारित, एक पहले से जो है आप डिसाइड कर लेंगे कि हमारा उद्देश्य क्या होगा। अब शिक्षक की बुद्धिमत्ता के कारण प्रोजेक्ट का निर्धारण शिक्षक का कार्य माना जाता है। अब शिक्षक अगर है ना बुद्धिमान है तो उसकी बुद्धिमत्ता के हिसाब से जो है इसका निर्धारण, उद्देश्य का निर्धारण जो कौन है वो शिक्षक कर लेगा। अब शिक्षक को बालक की योग्यता के अनुसार, बालक की योग्यता के अनुसार, उसकी मेंटल एबिलिटी के अनुसार देखा जाए, जिज्ञासा रुचि के अनुसार, योग्यता के अनुसार बात करें तो प्रोजेक्ट का चयन करना चाहिए और प्रोजेक्ट का निर्धारण सभी बच्चों की आम सहमति से होना चाहिए। व्यक्तिगत प्रोजेक्ट का निर्धारण व्यक्तिगत राय के आधार पर तथा सामूहिक प्रोजेक्ट का निर्धारण समूह की योग्यताओं का आधार मानकर किया जाना चाहिए। आप व्यक्तिगत रूप से दे रहे दे रहे हैं कोई प्रोजेक्ट तो व्यक्तिगत रूप से जिनको दे रहे हैं उनका भी ध्यान रखा जाए उनकी योग्यता के आधार पर। समूह में दे रहे हैं तो समूह की योग्यता का भी आपको ध्यान में होना चाहिए। शिक्षक द्वारा ऐसे शैक्षिक वातावरण का निर्माण किया जाए जिससे प्रोजेक्ट चयन में मदद मिले। प्रोजेक्ट चयन के दौरान उन दोषों तथा बाधाओं की विवेचना की जानी चाहिए जो प्रोजेक्ट पूरा करने के दौरान आती है। प्रोजेक्ट दे दिया आपने, बता रहे हैं चयन करवा दिया, लेकिन उससे पहले आप एक बार इंस्ट्रक्शन दे दें कि इस दौरान ये ये बातें बीच में आ सकती है, तो वो आप पहले बता दें। दूसरा है योजना निर्माण या फिर नियोजन। अब योजना निर्माण या आप प्लानिंग कैसे करेंगे, सबसे पहले उद्देश्य डिसाइड कर लिया, ठीक है। अब आप उस योजना का निर्माण कैसे करेंगे या फिर नियोजन क्या है, तो प्रोजेक्ट विधि के इस चरण में जो है उद्देश्य के अनुसार प्रोजेक्ट को कैसे पूरा किया जाए के संबंध में योजना बनाई जाती है तथा प्रोजेक्ट पूरा करने से संबंधित सदस्यों की भूमिकाओं का निर्धारण किया जाता है। इसके साथ इसके अंतर्गत उन समस्त सामग्रियों का व्यवस्थापन भी किया जाएगा जो प्रोजेक्ट के दौरान काम में ली जाएगी। वे सभी सदस्यों के उत्तरदायित्व का निर्धारण किया जाता है। यानी कि अब यहाँ है कि हम योजना बनाएंगे कि ये ये सामग्री हमें चाहिए होगी, ठीक है। अब इस इससे संबंधित व्यक्ति कौन-कौन होंगे, उस उनकी सारी जो है व्यवस्था की जाएगी कि ये हम प्रोजेक्ट कहाँ पे देंगे, परिस्थिति क्या होगी, वैसी जो है योजना पहले से हम तैयार करेंगे। अब बात करते हैं योजना जो हमने बनाई है उसको अप्लाई कैसे करेंगे, योजना की क्रियान्विति कैसे होगी वो देखें। इस चरण के अंतर्गत जो है योजना अनुसार कार्य की क्रियान्विति की जाती है। बालक प्रोजेक्ट से संबंधित वातावरण में तथ्यों एवं सूचनाओं को प्राप्त करता है और योजना की क्रियान्विति के दौरान ये भी ध्यान रखा जाता है कि बालक श्रम और मेहनत व्यर्थ न जाए। ऐसा नहीं हो कि बालक किसी और दिशा और दिशा में अपना जो है हार्डवर्क कर रहा है, कार्य कर रहा है, जिसका कोई उस प्रोजेक्ट से मतलब ही नहीं है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। अतः क्रियान्विति के दौरान जो है बालक को पर्याप्त समय दिया जाए। समस्या या बाधा आने पर एक शिक्षक को अच्छे मित्र की भांति सहायता करनी चाहिए। समस्या आ जाती है बीच में तो एक शिक्षक को जो है मित्र की भांति, ऐसा नहीं हो कि आप डरा के डराएंगे तो अपने विचार हो जाएंगे, नकारात्मकता उत्पन्न हो जाएगी, ऐसा नहीं होना चाहिए। एक मित्र की भांति आप उनको गाइड कर सकते हैं, ठीक है। तब तथा बालक को समय समय पर अभिप्रेरित किया जाना चाहिए, ये बात हो गई। अब तथ्य सूचनाओं तथा आंकड़ों की प्राप्ति और निष्कर्ष, ये अगला टॉपिक है, बात कर रहे हैं इसकी। योजना के क्रियान्वयन से तथ्य सूचना वो आंकड़े प्राप्त होते हैं, ठीक है।
आपने क्रियान्वयन किया, आपने वहाँ से फिर प्रोजेक्ट जब आया तो आप वहाँ से निष्कर्ष निकालें, कुछ तथ्य आए कि हाँ इस प्रोजेक्ट से ये ये था, और फिर निष्कर्ष भी निकालेंगे आप कि प्रोजेक्ट की सही दिशा में आपने जो उद्देश्य निर्धारित किया था उस उद्देश्य की दिशा में प्रोजेक्ट गया या नहीं गया। प्रोजेक्ट विवेचन विचलन की दिशा में है, या तो सही दिशा में गया या फिर उस दिशा से भटक गया। तथा इसके साथ ये भी आकलन किया जाता है कि प्रोजेक्ट को कब तक पूरा कर लिया जाएगा। अब मूल्यांकन एवं समस्या समाधान की बात करें, इस चरण के माध्यम से जो है प्रोजेक्ट पूरा होने के पश्चात मूल्यांकन किया जाता है। पूरी प्रक्रिया हो गई, अब प्रोजेक्ट समाप्त हो गया, अब जो है मूल्यांकन किया जाता है। उद्देश्य निर्धारण के संबंध में उद्देश्यों को कहाँ तक प्राप्त किया गया, जो आपने उद्देश्य डिसाइड किए थे नियोजन के समय, उन उद्देश्यों को आपने कहाँ तक प्राप्त किया है, ठीक है। तथा प्रोजेक्ट में किस प्रकार की बाधाएं आई, किस प्रकार की बाधाएं आपको उस प्रॉब्लम को सोल्व करने के दौरान आई, आपने उन्हें कैसे दूर किया, इन सब का जो डाटा आप रखेंगे, फीडबैक रखेंगे कि किस किस तरीके से क्या क्या हुआ, डाटा सारा आप क्या करेंगे, इकट्ठा करेंगे। अब लेखा जोखा की बात कर लें अपन, ये प्रोजेक्ट विधि का अंतिम चरण है जिसमें प्रोजेक्ट के समस्त चरणों को लेखबद्ध किया जाता है, जिसमें भविष्य में यदि किसी प्रकार का प्रोजेक्ट किया जाए तो इस प्रोजेक्ट के अनुभव, वो प्रोजेक्ट के दौरान आई बाधाओं का किस तरह से नि-, जो निराकरण किया गया उसका अनुभव लाभ लिया जा सके। लेखा जोखा रखा इसीलिए जाता है ताकि जो हमने प्रोजेक्ट आज किया है, इन फ्यूचर में कभी ऐसी परिस्थिति आ जाए, ऐसा प्रोजेक्ट दे दिया जाए तो आज समस्या आई है वो इन फ्यूचर में कभी नहीं आए। अब बात करें प्रोजेक्ट विधि के लाभ देख लें, गुण की बात कर लें, प्रोजेक्ट विधि के लाभ और गुण। प्रोजेक्ट विधि में सीखने के तीनों नियम हैं। तीनों नियम कौन से? तत्परता, प्रभाव और अभ्यास। किन के हैं ये? तत्परता, प्रभाव और अभ्यास किन के नियम है? एक बार याद कीजिएगा, थॉर्नडाइक के नियम है, मुख्य नियमों में है ना। तत्परता, प्रभाव और अभ्यास का पालन होता है। जब बालक मानसिक रूप से तैयार या तत्पर होता है तो प्रोजेक्ट को शुरू किया जाना चाहिए। अभ्यास के माध्यम से कार्य सरल होता है तथा अभ्यास से मिली सफलता प्रोजेक्ट कार्य के दौरान प्रभाव की तरह क्या करती है, कार्य करती है। अभ्यास से ही क्या है, जो आपकी सफलता मिलती है वो एक पूरी तरह से है ना प्रभावशाली रहती है। प्रोजेक्ट विधि में जो है उद्देश्य निर्धारण से लेकर मूल्यांकन तक समस्त क्रियाओं को बालक स्वयं करता है, अतः करके सीखने के माध्यम से अधिगम स्थायी होता है। इस विधि में बालक में चिंतन, मनन, जिज्ञासा तथा कल्पना आदि का क्या होता है, विकास होता है। क्योंकि जब खुद करता है जिज्ञासा भी होती है, उसमें कल्पना का विकास भी हो जाता है। चिंतन तो करता ही है, जब प्रॉब्लम आती है तो मैंने पहले भी टॉपिक में पढ़ाया कि जब प्रॉब्लम शुरू होती है तब हमारा चिंतन शुरू होता है।
प्रॉब्लम शुरू के साथ चिंतन शुरू हो जाता है और प्रॉब्लम जब फिनिश होती है तो हमारा चिंतन क्या होता है, रुक जाता है। जब बालक सामूहिक रूप से कार्य करते हैं तो उनमें सामाजिक सद्भाव तथा एकता समन्वय की भावना का विकास होता है। जब उनको सामूहिक रूप से जब प्रोजेक्ट दे दिया जाता है तो उनमें एक तो एकता सद्भाव की भावना आ जाती है, सामूहिक जो गुण है, समाजीकरण है, उनका क्या होता है, निर्माण होता है। अब बात करें प्रोजेक्ट विधि के दोषों की, प्रोजेक्ट विधि के दोष भी हैं, क्या क्या है देख लें। कई बार बालक जो है छोटे छोटे प्रोजेक्ट को पूरा कर लेता है, उसे ये लगने लगता है कि वो देश की आर्थिक, राजनीतिक, सामाजिक, भौगोलिक समस्याओं से संबंधित प्रोजेक्ट को भी क्या कर सकता है, पूरा कर लेता है। बालक को ऐसा लगता है ना कि एक बार छोटा काम दे दिया, गुरुजी मैंने ये कर लिया, अब तो मैं ये भी कर सकता हूँ, हैं, कोई प्रोजेक्ट दे दिया तो मैंने ये कर लिया तो अब मैं ये भी कर सकता हूँ। ऐसा लगता है, ऐसा सोचना जो है उसको नुकसानकारी भी हो सकता है। क्या पता आप, आपने जो है घर से कोई कुत्ते का छोटा पिल्ला उसको भगा दिया। एक जस्ट एग्जांपल, ये कोई प्रोजेक्ट नहीं, लेकिन एग्जांपल के तौर पर जो आप इसको देख सकते हैं कि एक छोटा सा पिल्ला है, उसको एक बच्चे ने घर से भगा दिया, उसको लगा हाँ हाँ मैंने इसको डरा के भगा दिया। अब बाहर गली में कोई आवारा बड़ी बड़ी सा, बड़ा सा सांड आ जाए, गाय आ जाए, बड़ा जानवर आ जाए, तब वो छोटा बच्चा जा, जाए कि मैं इसको भगा दूं और नहीं भगा पाए यार, उल्टा उसको नुकसान हो जाए, तो क्या हो जाता है, नुकसानदायी भी हो सकता है। कई बार जो है बालक अवांछनीय कार्यों में है समय वो श्रम की बर्बादी करता है, ये शिक्षक का दोष माना जाएगा। कई बार जो ठीक नहीं होता उसमें भी उस प्रोजेक्ट को लेकर टाइम वेस्ट करता रहता है, क्योंकि उसी के निर्देशन में प्रोजेक्ट का चयन किया गया था और यदि एक कुशल अध्यापक ऐसा होने से रोकता है तो उसे शिक्षक का हस्तक्षेप माना जाता है। होता ये भी है कि टीचर का यहाँ संवेदनशील होना भी ज़रूरी है, क्योंकि आपने जो है प्रोजेक्ट दिया, अब प्रोजेक्ट पर नज़र तो आपकी रहनी चाहिए। हालांकि आप इंटरफेयर बार बार नहीं कर सकते, लेकिन आपकी नज़र होनी चाहिए। आप बार बार इंटरफेयर करेंगे तो आपका हस्तक्षेप माना जाएगा, और आप इंटरफेयर नहीं करेंगे तब वो उस प्रोजेक्ट की सही दिशा में जा रहा है या नहीं जा रहा, कई बार ये भी होता है। तो ये अत्यधिक खर्चीली विधि है और अधिक समय भी लेने वाली विधि है। तो ये बात थी प्रोजेक्ट विधि के संदर्भ में। ये वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर बताएं। मैंने अपनी तरफ से पूरी मेहनत की है आपको इस वीडियो के माध्यम से समझाने की कि प्रोजेक्ट विधि होती क्या है। आपको अच्छे अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर ऐसा है तो इस वीडियो को प्यार दें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करें। हाँ यार, दोस्तों में शेयर करना मत भूलो यार। नमस्कार।